यहाँ के लोग बहुत जालिम है भाई।
सऊदी अरब ने लिया बड़ा फैसला। दोस्तों, सऊदी अरब दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते उद्योग जगत में से एक है, जहां पर भारत के साथ साथ दुनिया भर के देशों के लोग नौकरी की तलाश में आते हैं ताकि उन्हें अच्छी सैलरी मिल सके। सऊदी अरब सालों से भारतीयों के लिए एक पसंदीदा देश है। हालांकि सऊदी में अब भारतीयों के लिए काम की गुंजाइश कम होती जा रही है। यहां सरकार ने बाहर से आने वाले वर्कर्स के लिए 12 सेक्टर्स में नौकरी करने पर रोक लगा दी है। इसका असर यहां रह रहे 30 लाख भारतीयों पर भी पड़ सकता है। दूसरी ओर सऊदी अरब ने एक और बड़ा फैसला लिया है, जिससे अब सऊदी में जॉब करने वालों का सपना अधूरा रह सकता है। अगर आप भी सऊदी अरब में नौकरी करने पर विचार कर रहे हैं तो सऊदी के इस फैसले को जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, बता दें कि सऊदी में काम करने के इच्छुक भारतीय कामगारों के लिए अब सऊदी में नौकरी मिलना मुश्किल भरा हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि भारतीय कामगारों के लिए स्किल वेरिफिकेशन प्रोग्रेस अनिवार्य कर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह फैसला इसलिए लिया गया है ताकि कामगारों की क्वालिटी को बेहतर किया जा सके। भारत में सऊदी दूतावास ने रिक्रूटमेंट एजेंसीज को इस बात की जानकारी दे दी है। इसमें कहा गया है कि कामगारों को स्किल वेरिफिकेशन टेस्ट के बाद ही नियुक्त किया जाएगा। एसवीपी को वर्ष 2021 में लॉन्च किया गया था और अब धीरे-धीरे इसका विस्तार किया जा रहा है। इसके अलावा सऊदी अरब में नौकरी करने का ख्वाब देखने वालों के लिए ये भी एक बहुत बुरी खबर है कि सऊदी अरब ने आदेश दिया है कि कंसल्टेंसी प्रोफेशन में 40% नौकरी स्थानीय लोगों को दी जाए। इसका असर ये होगा कि भारत समेत सभी प्रवासी लोगों को नौकरी मिलने की संभावना कम हो जाएगी। सऊदी अरब नौकरी के क्षेत्र में बड़ा बदलाव करने जा रहा है। ये बदलाव सऊदी अरब में नौकरी करने का ख्वाब देखने वालों के लिए बहुत बुरी खबर है। सऊदी अरब के मानव संसाधन और सामाजिक विकास ने घोषणा करी है कि सभी कंसल्टेंसी प्रोफेशन में 35% नौकरी स्थानीय लोगों को दी जाएगी। दूसरे चरण में इसे बढ़ाकर 40% कर दिया जाएगा। सऊदी अरब में विदेशी कामगारों में भारतीयों की संख्या अच्छी खासी है। होटल और माइनिंग क्षेत्र में नौकरी के लिए भारतीय युवा सऊदी अरब का रुख करते हैं। स्थानीय आरक्षण के लागू होने से वहां भारतीय लोगों को नौकरी मिलने की संभावना कम हो रही है। भारत से सऊदी अरब काम करने जाने वालों की संख्या हर साल लाखों में होती है। विदेश मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोविड लॉकडाउन में सऊदी अरब से एक लाख अठारह हजार से ज्यादा लोग भारत वापस आए थे। दरअसल सऊदी अरब में बेरोजगारी दर नाइन फीसदी से ऊपर से चल रही है। इस फैसले से सऊदी के नागरिकों के लिए नौकरी के ज्यादा अवसर मिलने के अनुसार है। स्थानीय समाचार एजेंसी के अनुसार इस फैसले का असर वित्तीय सलाहकार विशेषज्ञ, व्यापार सलाहकार और परियोजना प्रबंधन विशेषज्ञ जैसे क्षेत्रों पर सीधे तौर पर पड़ेगा। कहा जाता है कि सऊदी अरब में सरकार वीजा नीलाम करती है और जो कंपनी सबसे ज्यादा पैसा देती है उसे बड़ी संख्या में वीजा दिए जाते हैं। फिर वही कंपनियां भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, थाईलैंड या फिलीपींस जैसे देशों से अक्सर एजेंटों के जरिए नौकरी पर लोगों को रखती हैं। इससे न सिर्फ उनका परिवार चलता है बल्कि उनके देश का खजाना भी भरता है। सऊदी अरब में रहने वाले भारतीय भारत को हर साल अरबों डॉलर की रकम भेजते हैं।
भारतीय मजदूरों की मौजूदा समस्या को उनकी इस कंपनी की आर्थिक मुश्किलों से जोड़कर देखा जा रहा है, लेकिन सऊदी अरब में विदेशी कामगारों के शोषण के मामले तो अक्सर सामने आते रहते हैं। दोस्तों, एशिया और अफ्रीका के देशों से बड़ी संख्या में लोग सऊदी अरब जाते हैं, इसीलिए शायद सऊदी अरब को ये चिंता करने की जरूरत ही नहीं है कि वहां काम करने वालों की कमी होगी। ऐसे में कम वेतन और कम सुविधाओं पर भी लोग आसानी से तैयार हो जाते हैं। नौकरी, उद्योग, व्यापार जैसे कई कारणों से अपना देश छोड़कर दूसरे देशों में रहने वाले भारतवासियों की आबादी दुनिया में सबसे ज्यादा है। काम के लिए करोड़ों भारतीय दुनिया के कई देशों में रहते हैं। हाल के वर्षों में देखा गया है कि भारत से अन्य देशों की तुलना में सबसे अधिक खाड़ी देशों की ओर श्रमिक रुख कर रहे हैं। खाड़ी देशों में आने वाले ब्लू कॉलर की सबसे बड़ी संख्या उत्तर प्रदेश और बिहार से है, जो कि 2018 में छियासी हज़ार दो सौ तिहत्तर और उनसठ हज़ार एक सौ इक्यासी दर्ज की गई। 2020 में सऊदी अरब की कुल जनसंख्या में लगभग 38.4% प्रवासी थे, जिनमें से सऊदी अरब में काम करने वाले भारतीयों की संख्या लगभग 30 लाख से भी ज्यादा है। आपको बता दें कि कॉन्वेंट में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के फुटबॉल स्टेडियम को बनाने में वाराणसी के पास के एक गांव के कई लोगों ने काम किया था और अच्छी आय अर्जित की थी। लेकिन स्थिति वैसी नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। यहाँ विदेशी कामगारों की शोषण की कहानियां अक्सर सुर्खियां बनती हैं। इसलिए यदि उच्च वेतन मिलने के लिए आकर्षित होकर आप सऊदी अरब जाने का मन बना रहे हैं तो आपको सऊदी अरब में मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों नियोक्ताओं के लिए काम करने की स्थिति के बारे में पता होना चाहिए। खाड़ी देशों में कामगारों को जिस पेंशन का वादा किया जाता है वो उन्हें नहीं मिलता है और जो भी मिलता है वो भी देर से दिया जाता है। यहाँ काम करने के हालात ठीक नहीं होते। कामगारों का पासपोर्ट तक भी कंपनी अपने पास रखती है। सऊदी अरब की सरकार गैर मुस्लिम संगठन की उपस्थिति को प्रतिबंधित करने के लिए जानी जाती है। इसलिए कैथोलिक और अन्य इकबालिया संगठनों को प्रवासी के पक्ष में देश में कार्य करने की अनुमति नहीं है। बता दें कि खाड़ी देशों में कफाला सिस्टम प्रवासियों को भर्ती करने का लगभग एकमात्र तरीका है, जिसके तहत प्रवासियों पर कई तरह की रोक लगाई जाती है। सीधे शब्दों में कहें तो दूसरे देशों से आए यहाँ नौकरी करने वाले प्रयास से बचने का कोई अवसर नहीं होता। वो अपनी मर्जी से नौकरी नहीं छोड़ सकता और देश से बाहर जाने के लिए भी उन्हें अपने नियोक्ता से अनुमति लेना अनिवार्य है। बिना नियोक्ता की अनुमति के वो नौकरी नहीं बदल सकता और न ही वापस जा सकता है। नियोक्ताओं द्वारा अपने शेयर के पासपोर्ट जब्त करने, उन्हें अत्यधिक काम के लिए विवश करने, घरेलू कामगारों को बार बार करने और यहां तक कि उनका शारीरिक और यौन शोषण करने की भी घटना सामने आई है। हालांकि नवंबर 2020 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से पहले श्रम कानून में सुधार की घोषणा की गई थी, जिसमें अधिक श्रम घुसपैठ और निजी क्षेत्रों में प्रवासियों के लिए नौकरी छोड़ने और देश में फिर से प्रवेश करने की अनुमति भी दी गई थी। इन उपायों का उद्देश्य कफाला व्यवस्था को समाप्त किए बिना सुधार करना था।
इसके बावजूद कोविड 19 महामारी के समय तो कामगारों की स्थिति और भी अधिक खस्ता हो गई थी, क्योंकि उस समय यहाँ की अर्थव्यवस्था विशेष रूप से तेल की देनदारी में महत्वपूर्ण गिरावट के कारण रेटिंग में प्रवेश कर दिया गया था, जिस कारण प्रवासियों को शारीरिक और मनोवैज्ञानिक शोधों का सामना करना पड़ा। उसी के साथ खाड़ी देशों से बाहर निकलने में और भी अधिक मुसीबत का सामना करना पड़ा। साथ ही गार्ड्स द्वारा कभी-कभी दूसरे देश से काम करने के लिए आए लोगों को पीटने की भी खबरें सामने आती हैं, जिसके चलते अक्टूबर और नवंबर 2020 में तीन लोगों की मौत हो गई थी। कई बार तो स्थिति इतनी दयनीय हो जाती है कि बुजुर्ग की मौत हो जाने के बाद भी परिवार को कई दिनों तक सूचना नहीं मिलती। ऐसी एक घटना गाजीपुर के कासिमाबाद क्षेत्र के मखनूपुर गांव की है, जहां का एक युवक मंजेश सिंह यादव सऊदी अरब में नौकरी करने गया था। वहां तबीयत खराब होने पर उसकी मौत हो गई। यह युवक पिछले तीन साल से सऊदी अरब में ड्राइवर की नौकरी कर रहा था। चार महीने पहले शुगर लेवल बढ़ने पर उसकी तबीयत खराब हो गई थी और इलाज के बावजूद उसकी हालत में सुधार नहीं पाया गया और फिर तबीयत ज्यादा बिगड़ने पर 9 जून 2022 को उनकी मृत्यु हो गई। युवक की मौत के बाद साथ काम करने वाले उसी के इलाके के ही अलावलपुर निवासी सुरेंद्र यादव ने परिवार को घटना की जानकारी दी। परिवार ने शव को भारत आने के लिए भारतीय दूतावास सहित जिलाधिकारी से भी जोर जोर की गुहार लगाई, लेकिन युवक का शव पांच दिन बाद भी भारत नहीं पहुंचा। तो दोस्तों, ये है सऊदी अरब में काम करने वालों की स्थिति। वहां पर काम करने के लिए गए हुए भारतीय लोगों को जिंदा लाश बना दिया जाता है। ये कड़वा सच है। दोस्तों, आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए।